Hello everyone, welcome back to my channel SBM political science. Thinkers की सीरीज़ में अब हम आज पढ़ेंगे Louis अल्थुसर को। Louis अल्थुसर का जन्म 1918 में हुआ था और 1990 में इनकी मृत्यु हो गई थी। यानी कि ये समकालीन विचारक हैं, आधुनिक विचारक हैं। Louis अल्थुसर एक फ्रांसीसी नव मार्क्सवादी दार्शनिक हैं, यानी कि ये फ्रांस के हैं, फ्रांस से अल्जीरिया के अल्जीरिया के हैं और ये नव मार्क्सवादी दार्शनिक हैं। नव मार्क्सवादी दार्शनिक इनको क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने मार्क्सवाद में एक नए दृष्टिकोण का विकास किया था। जो मार्क्सवादी विचारधारा है उसके एक नए दृष्टिकोण का विकास किया था। इसके अलावा इन्होंने सामाजिक परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन और क्रांति की नई व्याख्या प्रस्तुत की थी। मार्क्सवाद का सार तत्व। अब Louis अल्थुसर को समझने के लिए पहले हमें थोड़ा सा मार्क्सवाद को समझना पड़ेगा। मार्क्सवाद दो तरह का मार्क्सवाद, एक तो ऐतिहासिक मार्क्सवाद है जो व्यवहार और नैतिकता मानववादी पक्षों को महत्व देता है, और एक मार्क्सवाद है जो वैज्ञानिक उत्पादन, आर्थिक क्रियाओं, उत्पादन संबंधों आदि को महत्व देता है। मार्क्स में एक मार्क्स की किताब है जो economic and philosophical manuscript of 1844, इस किताब से इन दो विचारधाराओं में अंतर किया जाता है। 1845 की जो बुक है उससे एक नया दृष्टिकोण मिलता है। इन दृष्टिकोणों में निरंतरता नहीं है, यानी कि जो ऐतिहासिक दृष्टिकोण है और जो आधुनिक यानी वैज्ञानिक जो दृष्टिकोण है मार्क्स का, उन दोनों में निरंतरता नहीं है। और इस निरंतरता नहीं होने के जो अंतराल है बिना निरंतरता का, यानी कि इसे ऐसे समझ सकते हैं कि जो इन दोनों दृष्टिकोणों के बीच जो अंतराल है उसे Louis अल्थुसर ज्ञान मीमांसीय अंतराल कहता है। ज्ञान मीमांसीय अंतराल कहता है। ये जो निरंतरता की समस्या है, इसे समस्या समूह और सैद्धांतिक ढांचे इन सब में भी डिफरेंस आ जाता है, यानी कि समस्याएँ और सिद्धांत इनसे भी वैज्ञानिक और ऐतिहासिक जो मार्क्सवाद है उनमें अंतर पाया जाता है, सैद्धांतिक ढांचे में भी अंतर पाया जाता है और जो समस्याएँ हैं उनमें भी अंतर पाया जाता है। ये किताब इंपॉर्टेंट है, economics and philosophy manuscript of 1844। इस किताब में अलगाव को महत्व दिया गया है और अलगाव की जो धारणा है वो हीगल के प्रभाव से मार्क्स ने ली थी, यानी ये हीगल से प्रभावित है। इसी किताब में नैतिकतावादी और मानववादी पक्षों को महत्व दिया जाता है। इसके बाद इसके बाद की रचनाओं में जो ये किताब है, इस बुक के बाद जितनी भी रचनाएं हैं उसमें वैज्ञानिक मार्क्सवाद का उल्लेख है, यानी वैज्ञानिक मार्क्सवाद की आधारित जो किताबें हैं वो इसके बाद में जो लिखी गई वो सारी किताबें हैं, उनमें वैज्ञानिक मार्क्सवाद का वर्णन किया गया है। वैज्ञानिक मार्क्सवाद को Louis अल्थुसर सच्चा मार्क्सवाद मानता है।
इसमें उत्पादन संबंध, उत्पादन की शक्ति और आर्थिक क्रियाओं पर महत्व दिया गया है। यानी ये जो मार्क्सवादी मार्क्सवादी विचारधारा है, इसमें उत्पादन संबंध, आर्थिक क्रियाएँ और आर्थिक शक्ति पर ही ज़्यादा जोर दिया गया है। यह ऐतिहासिक परिवर्तन से संबंधित है, यानी कि ये जो मार्क्स विचारधारा है ये भी व्यवस्था में ऐतिहासिक परिवर्तन पर भरोसा करती है। इसके बाद इसको ऐतिहासिक भौतिकवाद भी कहा जाता है। भौतिकवाद इसी ये जो सामाजिक विश्लेषण करती है ये भौतिकवाद के आधार पर ही करती है और यही इसका सार तत्व है, ऐतिहासिक भौतिकवाद। ये विचारधारा जो वैज्ञानिक मार्क्सवाद है ये अन्य कारकों को गौण बना देता है, इसमें अधिरचना को महत्व नहीं दिया जाता है। इस, इसके विपरीत जो 1844 की ये किताब है, इससे और या इससे पहले की जो रचनाएं हैं इनको Louis अल्थुसर मार्क्सवाद पूर्व कहता है। इसमें आधार और अधिरचना दोनों को महत्व दिया जाता है। इसके अलावा जैसे कि सामंतवाद है, पूंजीवाद है, जैसे इनमें परिवर्तन का एकमात्र कारण आधार है कि आधार में परिवर्तन होगा तो अधिरचना में परिवर्तन, जैसे कि सामंतवाद है, सामंतवाद में जो सामंत है उसमें परिवर्तन होगा तो इससे ऊपर जो अधिरचनाएं हैं, किसान है या जो भी व्यवस्थाएं हैं उनमें भी परिवर्तन आ जाए। जैसे पूंजीवाद है, पूंजीवादी व्यवस्था में परिवर्तन होगा तो उससे संबंधित कला संस्कृति सब में भी परिवर्तन आ जाएगा। तो परिवर्तन का एकमात्र कारण मानता है, जबकि ये अधिरचना को महत्व नहीं देता है। इस प्रकार जो मार्क्सवाद में जो चेतना है वो उत्पादन प्रणाली का प्रतिबिंब मात्र है, यानी कि इसका कोई अलग से अस्तित्व नहीं है, ये बस उत्पादन प्रणाली का प्रतिबिंब है। यानी उत्पादन प्रणाली चेंज हुई तो चेतना, यानी कि जो अन्य कारक है उनमें भी चेंज आ जाएगा, इसका कोई स्वायत्त अस्तित्व नहीं है। तो मार्क्सवाद को Louis अल्थुसर का मानना है कि मार्क्सवाद समकालीन विश्व की वर्ग चेतना है, सर्वहारा के दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति है। यानी कि जो समकालीन अभी जो वर्तमान विश्व में जो वर्ग चेतना है वो सर्वहारा के दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति है। यह कोई वस्तुपरक विज्ञान नहीं है, यह कोई वस्तुपरक विज्ञान नहीं है। इससे क्या होता है, जो मार्क्सवाद उसके चरित्र को धक्का पहुंचता है, यानी कि इसे मार्क्सवाद अच्छा नहीं माना जा सकता इस व्याख्या इसी के कारण, क्योंकि ये क्या है, एक वर्ग चेतना की अभिव्यक्ति, इसका ये कोई विज्ञान नहीं है, ये बस एक दृष्टिकोण है। तो इसलिए अल्थुसर का मानना है कि इन्हीं कारणों से मार्क्सवाद की नई व्याख्या जरूरी हो जाती है। शॉर्ट में कहें तो मार्क्सवाद एक पुराना और एक नया, नया वैज्ञानिक और पुराना जो नैतिकतावादी और मानववादी, और इन दोनों में अंतराल कौन करता है, economics and philosophical manuscript of 1844, और इस अंतराल को Louis अल्थुसर कहता है ज्ञान मीमांसी अंतराल। ये दोनों को महत्व देता है, आधार और अधिरचना को, और ये केवल आधार को ही महत्व देता है। ये भौतिकवाद पर आधारित है और ये मानववाद पर आधारित है। अब जो Louis अल्थुसर है, इन्होंने मार्क्सवाद की संरचनावादी व्याख्या की है।
ये संरचनावादी विचारक है लुई अल्थुसर, इन्होंने मार्क्सवाद की संरचनावादी व्याख्या की है। सामाजिक व सांस्कृतिक रचनाओं को इन्होंने संरचना के आधार पर समझाने की कोशिश की है, यानी कि जैसे कि भाषा है, कोई धर्म है, काव्य, संगीत या कोई भी जो कला है, उनकी संरचना है, पूरी बनावट है, उसके आधार पर समझाने का प्रयत्न किया। इसका आधार यह है कि प्रस्तुत विषय के विभिन्न अंग, जो कोई भी विषय सब्जेक्ट है उसकी जो विभिन्न अंग होते हैं, यानी कि जिससे जो भी पार्ट है वो आपस में जुड़े रहते हैं और उनको समझने के लिए इनके परस्पर संबंधों का अन्वेषण करना ज़रूरी है। यानी कि अंगों की पहचान और परस्पर संबंध सबको समझना ज़रूरी है। इसका लुई अल्थुसर का मानना है कि जो आधार है वो संपूर्ण परिवर्तन का कारण नहीं हो सकता, इसके बहुविध कारण हो सकते हैं, एकमात्र कारण की जगह इसके कई कारण हो सकते हैं। इसके अलावा लुई अल्थुसर का मानना है कि सामाजिक विन्यास या सामाजिक इकाई है, इसका कोई निश्चित केंद्र नहीं होता है। यह व्यवहारों और संरचनाओं का श्रेणी तंत्र है जो एक दूसरे से भिन्न है, यानी कि जो एक सामाजिक विन्यास है तो वो उसके व्यवहार अलग हो सकते हैं, उसकी कई तरह की संरचनाएं हो सकती है, भिन्न भिन्न व्यवहार हो सकते हैं। जो श्रेणी तंत्र है जो एक दूसरे से भिन्न भिन्न होते हैं उन सबसे जुड़ा हुआ रहता है, उन सबको समझना पड़ेगा अगर किसी इकाई को समझना है तो। सामाजिक विन्यास स्वायत्त होता है, लेकिन आर्थिक कारण इसमें प्रमुख हो सकता है, लेकिन एकमात्र कारण हो नहीं हो सकता। जैसे कि वैज्ञानिक मार्क्सवाद केवल आर्थिक कारणों को प्रमुख मानता है, तो लेकिन लुई अल्थुसर का मानना है कि आर्थिक कारण प्रमुख तो हो सकता है लेकिन एकमात्र नहीं हो सकता, ये स्वायत्त है। इसके बाद ये कहते हैं कि लुई अल्थुसर ने अंतर्विरोध को स्वीकारा है, यानी मार्क्सवाद में जो अंतर्विरोध की जो अवधारणा है उसको लुई अल्थुसर स्वीकारता है, लेकिन मार्क्स इसमें थोड़ा सा वो चेंज कर देता है, जैसे क्योंकि ये संरचनावादी विचारक है तो ये सभी तत्वों को अपने अपने स्तर पर अंतर्विरोध, इसका मानना है कि जो सभी तत्व होते हैं समाज में, समाज इकाई में, जैसे कोई कला, भाषा, संस्कृति, सब सभी सामाजिक संरचनाएं हैं, उनमें अपने अपने स्तर पर अंतर्विरोध होता है, लेकिन ये अंतर्विरोध नियत नहीं होता, नियत नहीं होता, पंक्तिबद्ध तरीके से ये आगे बढ़ता जाता है। जैसे शुरू में समाज, घर, परिवार ऐसे करते बढ़ते बढ़ते ये मतलब कई संरचनाओं में फैल जाता है, पंक्तिबद्ध तरीके से, नियत नहीं हो सकता और अपने अपने स्तर पर होता है अंतर्विरोध। इस संयोग को लुई अल्थुसर अति निर्धारण की संज्ञा देता है। अति निर्धारण, अंतर्विरोधों अंतर्विरोधों को लुई अल्थुसर किस क्या संज्ञा देता है? अति निर्धारण, यानी ओवर डिटर्मिनेशन। यह पूर्व निर्धारित नहीं होता, यह पहले से निर्धारित नहीं होता है कि ये अंतर्विरोध कहाँ हो गए, कैसे हो गए, कुछ भी निर्धारित नहीं होता। ये क्या होता है, आकस्मिक तरीके से होते हैं, अचानक से होते हैं। अल्प विकसित देश में आकस्मिक समागम, यानी जो अल्प विकसित आर्थिक दृष्टि से जो अल्प विकसित देश है उनमें जो आकस्मिक समागम है वो एक सफल क्रांति का कारण बन सकते हैं, जैसे कि रूसी क्रांति। लुई अल्थुसर ने उदाहरण दिया कि ये रूसी क्रांति, जो अल्प विकसित देश होते हैं उनमें अगर कोई अचानक से जो ये परिवर्तन होता है, अंतर्विरोध होते हैं, तो उससे क्रांति हो सकती है।
इसी Louis अल्थुसर ने 1960 में वैज्ञानिक पक्ष को महत्व दिया, यानी कि 1960 के दशक में उन्होंने ये लिखा था, ये बुक लिखी थी फोर मार्क्स। फोर मार्क्स में ये इन्होंने दिया था। फोर मार्क्स में इस जो ये वैज्ञानिक मार्क्सवाद है, इसके जो वैज्ञानिक पक्ष है इसको महत्व दिया। इन्होंने लेवी स्ट्रोस के संरचनावाद और फ्रायड के मनोविज्ञान, इन दोनों को मिला के एक नई व्याख्या बनाई मार्क्सवाद की। इन दोनों से मतलब इन दोनों का प्रभाव है Louis अल्थुसर पे, और इसके आधार पे मार्क्सवाद की एक नई व्याख्या प्रस्तुत की। इन्होंने भौतिक उत्पादन की जगह मानसिक उत्पादन को महत्व दिया। ज्ञान मीमांसा और सिद्धांत और व्यवहार, इन तीनों के आधार पर इन्होंने मार्क्सवाद की जो व्याख्या की इसको इतनी जटिल बना, बना दिया और इसके लिए इनकी आलोचना की जाती है। इनका, इन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया मार्क्सवाद का नया, जो नई व्याख्या की, सिद्धांत, इन्होंने सिद्धांत और व्यवहार, मानसिक, नैतिक जो मतलब व्यवहारिक इन्होंने तरीके से इसको समझाने की कोशिश की थी, उनके मतलब काफ़ी जटिल व्याख्या की, किसी को आसानी से समझा नहीं जा सकता, इसके लिए इनकी आलोचना भी की जाती है। इनके आलोचक इनको बोलते हैं कि इन्होंने भौतिकवाद का त्याग ही कर दिया, बिल्कुल भौतिकवाद को मार्क्सवाद से निकाल दिया। आधार के साथ साथ अधिरचना को भी महत्व देते हैं, ये इनका महत्वपूर्ण योगदान है कि इन्होंने आधार के साथ साथ भी अधिरचना को भी महत्व दिया और एक नई संरचनावादी दृष्टिकोण की व्याख्या की। सबसे इम्पोर्टेंट Louis अल्थुसर की किताबें हैं फोर मार्क्स उन्नीस सौ पैंसठ में, रीडिंग कैपिटल उन्नीस सौ पैंसठ, ideology and ideological state apparatus उन्नीस सौ सत्तर। ये जो मार्क्सवाद का सार है, इन्होंने जो मार्क्सवाद की नई व्याख्या की है वो फोर मार्क्स में की है, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन बन सकते हैं, Louis अल्थुसर फ्रांसीसी दार्शनिक है, नव मार्क्सवादी हैं, सामाजिक परिवर्तन और क्रांति की नई व्याख्या के ऊपर इन्होंने काम किया है। इसके बाद आता है कि इन्होंने संरचनावादी व्याख्या की है, यानी कि ये एक संरचनावादी विचारक हैं। ये अंतर्विरोधों को स्वीकार करते हैं, अति निर्धारण शब्द इनका है, ये इसे इम्पोर्टेंट है। इसके आधार आधार के साथ अधिरचना को भी महत्व किसने दिया, Louis अल्थुसर ने। तो ये था आज का Louis अल्थुसर पे लेक्चर। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.